ओम स्री गनेशा इनमा दोस्तों ओम गनपती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के मीन रासी फल के बारे में कि आज के दिन मीन रासी वालों को किन किन चीज़ों से साधान रहना होगा और किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा इनका बिजनेश और व्यापार कैसा रहेगा इनका केरियर और घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी इसके साथ ही स्वास्त की महत्मून जानकारी भी हम आपको देंगे और आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आपका दिन और भी बहतर और अच्छा हो सके दोस्तो वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आपकी चैनल पर नए तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटिफिकिसन की बेल को भी दबाएं जिससे आप तक नहींनी वीडियो समय समय पर पहुंच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों का आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज के दिन आपका भाक्य पक्ष मजबूत रहेगा इसलिए दोस्तो महत्पूर कारियों में सफलता मिलने की पूरी संभावना बन रही है अपनी ओर से कोई लापरवाही ना बरते हैं म्यूजिक के छेतर से जुड़े लोगों को अच्छा आफसर मिलेगा और साथी टेली कम्यून्यूकेशन से जुड़े लोगों के लिए भी आज लाब का दिन है साथी गुद्रा व्यापारियों को अच्छा मुनाफ़ा होगा बस गिराखों का ध्यान रखें और साथी अच्छी भिक्री के लिए कोई स्कीम या ओफर भी दे सकते हैं बीट दर्द के पृती सचेत रहें हड़ियों में कोई दर्द हो तो तुरंत डॉक्टर की सला अवस्टेली परिवार के कारियों में सहीयोग करें और माता पिता का सिर्वाद ले यह आपके लिए पोजिटिव रहेगा यह समय पिछली कुछ कम्यों से सीख लेकर आगे बढ़ने का है और आप इस पर कारिये भी कर रहे हैं इस तरह की कोशिसों से लोगों के साथ संबंदों में आस्चेरे जनक सुधार आएगा आप मजबूती के साथ इक नई सुरुवात करेंगे दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी नेगिटिव बातों के बारे में आज आप वियर्त की बाहरी गतीविदियों में अपना समय नश्ट ने करें साथ ही घर के बुजुरों की अविलना भी ना करें उनका सहयोग और आसिर्वाद आपका मार्द दर्सन करेगा और साथ ही दोस्तों स्वारति मित्रों और लोगों से दूरी बनाए रखें उनकी गलत सला आपको अपने लक्षे से भटका सकती है जिसकी वजह से मन में मायूसी उत्पन होगी दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके विवशाय के बारे में इस समय विवशाय को बढ़ाने के लिए पार्टनर्सिप लाबदायक साबित होगी और कार्य का दायरा भी बढ़ेगा साथ ही आर्थिकी सिती में भी सुदार आएगा और नोकरी में इस्तान अंत्रण की संभावना बन रही है साथ ही साथ प्रतिष्टित लोगों से मुलाकात आपके विवशाय को तुरंत गति प्रदान करेगी इसलिए अपने कारियों के प्रती इमानदारी से समर्पित रहे दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ के बारे में वेवाहिक जीवन सुख में रहेगा और प्रेम संभन्दों में निखार आएगा इससे आप दोस्तों में नजदी के बढ़ जाएंगी और साथ ही मनुर्दन संभन्दी कारियों में भे समय व्यतित होगा इससे दामपतय जीवन में मधूर्ता बनी रहेगी प्रेम संबंधों के लिए बहतर समय रहेगा की गई कोशीसों में सफलता प्रापत होगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके स्वास्त के बारे में दोस्तो आपको कई बार आगा किया गया है स्वास्य संबंदित कोई पुरानी समस्या उतपन हो सकती है इसे आप गंबीरता से लें और तुरंट इलाज कराएं इसके लिए मेडिटेशन और योगा पर अधिक ध्यान दें जिससे समस्य तुरंट समाप्त हो जाएं और आप अधिक स्वस्त्र हैं दोस्तो आज आप ये वुपाय अवस्य करें शिवलिंग का गंगा जल से भी से करें और साथी गरीबों को खाना खिलाएं ये वस्त्रधान करें साथी समंत्र का 108 बार जापफ से करें ओम नमश्यवाए ओम नमश्यवाए इससे आपकी सभी मनों कामनाई सिग्र पूरी होंगी दोस्तों आपको बुखले बाबा का सिरुवाद पर आपको कमेंट में जैसी वस्ते लिखें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुब और मंगल मैं हो